हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू मैं रुपाली बर्मा मैंगनेट बेइन्स आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है यहाँ पर कभी भी हम ऐसा नहीं करते कि आपको दो वीडियो दिखाने के बाद थर्ड वीडियो के लिए आपसे बोलें कि आपको किसी तरह का पाकेश लेना है या कूपन लेना है तब आगे का वीडियो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता यहाँ आप जितने भी वीडियो जितनी बार भी देखना चाहें आपके लिए 100% फ्री है मैंगेट बेंस अब आपके लिए लेकर आया है किंडर गार्डिन से कर क्लास 12 तक आपके बुक्स और ई-बुक्स लेकर आया है यहाँ पर इन बुक्स में आपके लिए बहुत ही अच्छा कंटेंट रखा गया है और साथ ही इसको और जादा easier या efficient बनाने के लिए हमने इसे categorize किया है मतलब आप ऐसे देखिए कि हमने यहाँ पर आपको theory books दी हुई है mcqs books हैं, sample paper solution booklets हैं तो यहाँ पर आपके लिए आपके subject और हर क्लास के लिए यह books available है इन books को प्राप्ट करने के लिए आप नीचे description box में दियेगे form को fill करिए हमारी team आप से contact करेगी इसके लिए आज का हमारा वीडियो है class 9th Hindi course A के students के लिए हमारी book है कृतिका भागी, हिंदी की पूरक पुस्तिका है यह इसका अध्याय है दो, मेरे संग की औरती यह part हमारे सामने म्रदुगला गर्ग जी ने प्रस्तुत किया है और यहां पर उन्होंने अपने साथ की कुछ औरतों जिनमें इन्होंने चार पीडियों का उलेख किया है जहां इनकी पर दादी, दादी, इनकी मा और खुद इनके साथ की जो बहने तीन है उन्होंने अपनी नानी के बारे में भी हमको इसमें बताया है तो जो इनके साथ की औरते रही, उनके बारे में नोने हमको बताया है साथ ही उन्होंने उनसे क्या-क्या सारी चीज़ासी किये, ये भी तो चलिए आज इस part को हम करने वाले हैं MCQs इस पार्ट का detail explanation, NCRT solution और इसका one short revision हम पहले कर चुके हैं तो आज फटा फट इसके MCQs कर लेते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले है इत्र भेट करने पर यह कथन किसका है? नहीं चाहिए मैं तो रोज नहाती हूँ भाई इनकी एक बहन थी किनकी म्रदुलागरग जी की तो उनको किसी ने perfume भेट किया तो जब भेट किया तो उन्होंने बोला नहीं मैं रोज नहाती हूँ तो यह किस बहन का कथन था? मनजुला, चित्रा, अचला या रेणू तो इनकों ने जो करी थी वो थी आपकी अचलाने पत्रिकारिता की फरीक्षा उत्रीन लेखिका ने करनाटक में बच्चों के लिए स्कूल कहां चलाया था? करनाटक में उन्होंने बच्चों ले स्कूल खुला था वो कौन सी जगह थी? धूल कोट, बागल कोट, सियाल कोट या राज कोट तो वो जखा थी करनाटक की बागल कोट में मेरे संकी औरते पाट की लेखिका कौन है? मरदुला गर्ग, मालती जोशी, महादेवी वर्मा या आशापूर्णा देवी तो यहाँ पर पाट की लेखिका वे हैं, मरदुला गर्ग लेखिका की नानी की मृत्यू कब हो गई थी? उन्होंने कब बताया है पाट में उनकी नानी की मृत्यू हो गई थी? लेखिका की नानी कैसी महिला थी? परदा नशी आधुनिका पढ़ी लिखी या अपरम पारिक तो जो वो थी वो थी परदा नशी परदा नशी का ताथ पर है कि हमेशा परदा करना गैर मर्दों से घर में किसी भी बहारी व्यक्ति के सामने वो बिना परदे के नहीं आती थी हमेशा परदे में यानि की घूंगट जिसकों बोलते हैं वो रहता था लेखिका की नानी अप्टी बेटी के लिए कैसा वर चाहती थी? सरकारी नौकर आजादी का सिपाही, डॉक्टर या बेरिस्टर तो वो चाहती थी वर कैसा? आजादी का सिपाही क्योंकि उसलमे देश घुलाम था तो वो ऐसा चाहती थी कि जो अपने देश से प्रेम करता हो ऐसा उनका तामाद होना चाहिए लेकिका के पिता को किस परिक्षा में बैठने से रोक दिया गया था वो कौन जी परिक्षा देने वाले थे जिने उस परिक्षा में बैठने से रोक दिया गया था ICS, IIT, IPS या IMS तो उन्हें रोका गया था ICS की परिक्षा देने से लेकी आ कि नाने पक्के क्या माने जाते थे यानि कि उनके ऊपर अंग्रेजों का बहुत ही जादा असर था भाई बाहर रहे थे लंडन रहे थे वहाँ पढ़े बढ़े थे तो उनका रहन सहन सभी कुछ जो है वो कैसा था अंग्रेजों जैसा था तो इसलिए यहाँ जब इंडिया आये तो उनको सभी लोग क्या कहते थे साहब साहब कहकर बुलाते थे लेखिगा की मा का अधिकांश समय किस कारण में बीटता था लेखिगा की मा का समय किस में बीटता था खाना बनाने में, किताबे पढ़ने में, घूमने फिरने में या सजने सवरने में तो उनका ज़ादा तर समय बीटता था किताबे पढ़ने में वो किताबे बहुत ज़ादा पढ़ा करती थी उनकी मा लेखेगा कि मा के प्रती सबकी शद्धा का मुख कारण क्या था? तो इसका कारण क्या था, क्या ऐसा था कि जो सब उन पर इत्ता शद्धा रखते थे, वे बहुत काम करती थी इसलिए वे कभी जूट नहीं बोलती थी, वे बैरिस्टर की बेटी थी, वे बहुत अधिक सुन्दर थी, तो उसका सही कारण था कि वे कभी जूट नहीं बोलती थ जाये जिसको जैसा भी लगे इसी लिए लोग उनपर ज्यादा श्दधा रखते थे जैन समाज में संग्रह ना करना, किसी से कुछ ग्रहन ना करना क्या कहलाता है जा संग्रह नहीं करना किसी मतलब की किसी से कोई चीज ले नहीं और इकठा ना करें अपने पास तो वो क्या कहलाता है अपरी ग्रह, अग्रहन, असंग्रहन या अपरिहाए तो यहाँ पर जो सही होता है जैन समाजियों से बोलते हैं अपरी ग्रह लेखिका की पर दादी के गाउं का क्या नाम था पर दादी हम नानी की अभी हमने नानी की बात करी अब हम दादी की बात करें पर दादी के गाउं का नाम क्या था हपुड नकुड अकुड या कपुड तो जो सही है उनका नाम वो था नकुड अकबकाया शब्द का अर्थ क्या होता है अकबकाया इसका मतलब क्या होता है घबराया शर्माया बहलाया या फुसलाया तो अकबकाया का जो मतलब होता है वो है घबराया बहुत जी जाद हम किसी जी से घबरा जाए तो क्या बोलते हैं कि अकबका गया एकदम से घबरा के कु अच्छा इंसान बता दिया था तो पहरेदार ने उस चोर को कहां पर देखा था जो पकड़ के दादी के पास ले आया था वही चोर घुसा था घर में सब लोग फंक्शन में कहा हुए थे बाहर की तरफ था दादी अपना रूम छोड़ के चोर शबागे वज़े दूसरी उसको देखा था चट पर कमरे में कुए पर या बरामदे में तो पहरेदार ने उसको देखा था कुए पर 15 अगस 1947 के दिन आजादी का जश्न देखने के लिए लेखे का किस बिमारी के कारण नहीं गई थी 15 अगस सन 1947 को हमारा देश आजाद हुआ अब इसका बहुत बड़ उनिया तपैदिक या डाइरिया तो उनको क्या हुआ था उन्हें हो गया था टाइफाइट 15 अगस 1947 की दिन लेखे का की उम्र किती थी वो उस समय कितने वर्ष की थी 12, 11, 10 या 9 तो उनकी उम्र थी 9 वर्ष की लेकिगा की पिता ने उसे कौन सा उपन्यास पढ़ने के लिए दिया था उनके फादर ने उन्हें कौन सा नवल दिया था पढ़ने के लिए ब्रदर्स कास मोफ, ब्रदर्स कारा मोफ, ब्रदर्स कारा मवोज, ब्रदर्स कासा मवोज तो यहाँ पर जो सही है वो था ब्रद जो मंजुला हमारी म्रदुला गर्ध हमारी लेकिका हैं उनसे बड़ी बहन जो थी उनका नाम था मंजुल। लेकिका की पाँचवी बहन का क्या नाम था अचला, उमा, रेडु या रानी तो उनकी पाँचवी बहन का नाम था अचला। अचला लेखिका से कितने वर्ष छोटी थी आठ, नौ, दस या ग्यारा तो अचला उनसे छोटी थी आठ वर्ष रेडू ने किस जर्नल को पत्र लिखा था कि हमें आपका चित्र चाहिए इसका मतलब क्या होता है जाहिर करना, दाद देना, शिकायत करना या रोना धोना तो यहाँ पर इसहार का ताद पर होता है जाहिर करना, कोई चीज जैसे हम अपनी कोई मन की बाद आप से कहें, तो हमने क्या बोला, हमने अपने मन की बाद आपके सामने इसहार कर दी नेक्स होता है लेखिका की नानी की कितनी बेटिया थी, लेखिका की नानी की कितनी बेटिया थी, अर्थात उनके जैसे मा हैं, उनकी और बहने हूँ, तो किती थी, एक, दो, तीन, चार, तो लेखिका की नानी की कितनी बेटिया थी, सिर्फ एक ही बेटिया थी, अर्थात ह अमारी जो लेखिका थी उनकी मा, सिर्फ वही एक बेटी थी। लेखिका ने किस दिशा में उलेखनी प्रयास किये, कौन सी दिशा थी। खेलना बच्चों का जन्मस्द अधिकार है, इस दिशा में प्रोड साक्षर्ता अभ्यान, बालमस्दूरी, सिक्षा बच्चों का जन्मस्द अधिकार है। इसका अर्थ क्या होता है, भयंकरता, जोड़ी, उदासी, आज्याकारी, तो फर्माबरदार का तातपर होता है, आज्याकारी, मतलब जैसे बोलते हैं, कोई बच्चा अपने पैरेंट्स की, अपने टीचर्स की सभी की बात मानता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, बड़ा फर्माबरदार बच्चा है, लेकिका की मा का वेक्तित्व कैसा था, उनका अपना वेक्तित्व कैसा था, खुबसूरत, गैर दुनियादारी, इमानदारी और निश्पक्षता इन में से सब ही, तो उनका जो वेक्तित्व था, वो था ये सारे ही, मतलब ये सारे गुर उनके विधित्व में थे वो खुबसूरत भी थी गैर दुनियादारी थी मत्वाद दुनियादारी से व सरक नहीं मत्वा अनको कोई तालूक नहीं रखती ती कि क्या क्या होना है इमानदार थी और निश्पक्ष नहीं कोई भी फैसला किसी के पक्ष में न रहकर वो निश्पक्ष रहकर किया करती थी अपरी ग्रह शब्द का अर्थ क्या होता है जिद्द ना करना, किसी से कुछ ग्रहन ना करना दूसरे ग्रह में की जानकारी रखना या दूसरे ग्रह का पुराणी तो अपरी ग्रह का ताद पर होता है किसी से कुछ ग्रहन नहीं करना मेरे संकी औरते संस्परण में लेखिका ने कितनी पीडी की महिलाओं का वंडन किया है कितनी पीडी की महिलाओं का वंडन उन्होंने यहाँ पर किया है एक पीडी, दो पीडी, तीन पीडी या चार पीडी की उन्होंने यहाँ पर मंणन किया है चार पीड़ी की ओरतों का, वेपर दादी, दादी, माँ और खुद उन्होंने अपनी और अपनी बहनों की, यह चार पीड़ी हो गई ना, तो वो नानी की मृत्यू की समय लेखिका की मा की उम्र कितनी थी जब नानी की मृत्यू हुई तो उसमय लेखिका की मा कितने साल की थी दस वर्ष, बारा वर्ष, चौदा वर्ष या पंदरा वर्ष तो उनकी मा थी वो पंदरा वर्ष की थी नानी जी अपने मन में कौन सा सपना पाले बैठी थी भाई वो परदा नशी औरत थी वो ज़्यादा लोगों से तालुक नहीं रखती थी लेकिन तब भी उनके मन में एक सपना था वो सपना क्या था आजादी के आंदोलन में हिस्सा लेने का मा की शादी का बैरिस्टर की पढ़ाई करने का देश की आजादी का तो भाई वो बहुत ही अपने घरेलू किसम की औरत थी धार्मिक भी थी परदा नशी थी तब भी उनके दिल में जो सपना था वो था देश की आजादी का मतलब हमारा देश आजाद हो जाए इसका सपना उनके मन में था लेकिका की दादी किस प्रकार के व्यक्ति को सही रहा पर ले आई थी एक जूटे व्यक्ति को एक शराबी व्यक्ति को एक अपाहिज को या एक चोर को तो कौन आया था घर में घुस के वो था चोर और उसको उन्होंने एक ही लोटे में पानी पीके अपना क्या बना लिया था बेटा बना लिया था और उनसे बोला था या तो तुम चोरी करो जेल जा तो या फिर तुम नहिनत करो तो उन्होंने क्या किया था एक चोर को सही वेक्ति अच्छा वेक्ति बना दिया था मेरे संग की औरते पाठ लोगों को क्या सिक्षा देता है ये पाठ हमें किस प्रकार की सिक्षा प्रदान कर रहा है लड़कियों को सुतंता पूर्वक जीने का अधिकार देना चाहिए लड़कियां घर के लिए बहुत आविशक होती है लड़कियों के बिना समाज अधुरा होता है लड़कियां परिवार का आधार होती है तो जो हमें संदेश दे रहा है वो है लड़कियों को सुतंता पूर्वक जीने का अधिकार देना चाहिए क्योंकि अगर वो सुदंता पूर्वक जीती हैं तो उनकी सोच उतनी ही जो है अच्छी होती है वो अपनी घर परिवार और सभी के लिए उतना ही अच्छा कर पाती है कैथोलिक विशप का स्कूल खोलने के विशए में कैसा रवय था नीचे दिये गहें विकल्पों के आधार पर बताईए करनाटक में जब वो इसकूल खोलना चाहती थी तो भाई उनको दिक्कत आ रही थी तो उन्होंने कैथलिक विशप से बात करी थी तो उनका रवय इसके के लिए कैसा था सकारात्मक नकारात्मक तठस्त या सहायता पून तो उनका जो था रवया वो था सहायता पून यानि कि उन्होंने बोला था कि भाई ठीक है हम खुलवा देंगे तो मतलब वो सहायता करना चाहते थे लेकिन उन्होंने ये बोला कि भाई कम से कम 100 साल तक ही स्क ब्रदर्स कारा मवूज नामक उपन्यास के लेखक कौन है? किसने ये लिखा है? शरत चंद दास्ता वोस्की, चेतन भगत या सलमान रशीद तो इसको किसने लिखा है? इसे लिखा है दास्ता वोस्की में फिरलेकिका की नानी और नाना के मत्र बहुत बड़ा अंतर था पाड़ के आधार पर बताईए कि ये अंतर किस कारण रहा होगा? उनके बीच अंतर था तो ये अंतर किस कारण था आपको ये बताना है वेक्तिकत सोच के कारण असिक्षा के कारण मर्धे उत्पन कलह के कारण स्वतंत वेक्तत्व के कारण तो यह जो अंतर था उसका सबसे बड़ा कारण था असिक्षा के कारण भाई जो उनके नाना थे वो Cambridge University से पढ़े हुए थे और नानी पूरी तरीके से असिक्षत थे तो यहाँ पर उनके बीच का जो difference था वो सबसे बड़ा कारण था असिक्षा का परिवार में इतने सदस्यों के होते हुए भी लेखिका के लिए पिता जी ही क्यों महत्वपूर्ण थे बहुत सारे सदस थे भाई पांच बहने थी घर में पूरा बड़ा भरे परिवार था लेकिन पिता जी बहुत important थे इसका कारण क्या था वे सदय मित्र के समान वहवार करते थे वह उच आदर्शों वाले वेक्ति थे वे माता पिता दोनों की भूमिकाओं को निभाते थे वे लेकन के छेत्र में गुरू थे तो क्यों महत्पूर थे इसका बड़ा कारण ये था कि वे माता पिता दोनों की भूमिकाओं को निभाते थे उनकी माता जो है न गो जादा कारण नहीं करती थी जाधत टाइम में वो अपना किताबे पढ़ने में लगाती थी तो यहाँ पर पिता की भूमिका माता और पिता दोनों में ही आ गई थी लेखिका ने करनाटक के भागल कोट में कैसा स्कूल खोला किस तरह का स्कूल था हिंदी कंणर सिखाने वाला, हिंदी अंग्रेजी कंणर सिखाने वाला, अंग्रेजी कंणर सिखाने वाला या हिंदी अंग्रेजी सिखाने वाला तो जो उन्होंने वहाँ पे स्कूल खोला वो था आपका हिंदी, अंग्रेजी और कंणर भाषाएं सिखाने वाला स्कूल मतलब वहाँ पी ये तीनों ही भाषाएं सिखाई जाती थी लेखिका की कितनी बहने थी? कितनी बहने थी? 3, 4, 5 या 6 तो उनकी बहने थी कितनी? वो थी 4 तो अब लेखिका को भी मिला लेगी हो जाएंगी तो 5 मतलब लेखिका और उसके लावा उनकी 4 बहने और थी मेरे संगी ओरते पाठ गद्य की किस विधा में लिखा गया है? किस तरह की सहायतिक विधा में ये पाठ हमारे सामने प्रस्तूत किया गया है? संसरानात्मक शैली, यात्रवतांत शैली, उपन्याज शैली या कहानी शैली तो ये कैसा है? ये है आपका संसरानात्मक शैली संसमन में क्या होता है हमारे सामने? कि जब बहुत सारी यादे जो हैं कलेक्ट करके एक जगा एक तरिकी जाती है और हमें पढ़ने के लिए दिया जाता है तो ये उसी तरीकी शैली क्योंकि उन्होंने अपनी नानी के, परदादी के, दादी के, मा के, पिता जी के, नाना जी के, अपनी बहनों के सभी के बारे में हमें बताया तो यानि कि उन्हों अपनी यादों से निकल कर ये पूरा पार्ट हमारे सामने तयार करके रखा है तो इसलिए क्या है ये संशनात्मक शैली में है नेक्स आते हैं लेखिका की नानी ने अपने अंतिम समय में किसे बुलाने की इच्छा जाहर करी नानी जब मरना से नवस्था में थी तो उस समय तक जो है इनकी लेखिका की मा की शादी नहीं हुई थी अब इस चीज़ से वो बड़ी चंतत थी, वो चाहती थी कि शादी कराई जाए तो उस समय पर उन्होंने इसका कारेभार देने के लिए किसे बुलाया था अपने पती को, अपनी बेटी को, प्यारे लाल शर्मा को या यमराज को उन्होंने उस समय में बुलाया था प्यारे लाल शर्मा जी को आप देखें, यहाँ पर बता देते हैं कहानी क्या है इनके पती, यानि कि इनके नाना जी जो थे, लेखिका के नाना जी है उनके मित्र थे प्यारे लाल शर्मा जी उनको अपने आखरी समय में बुलाया और उन्हें ये जम्मेधारी दी कि मेरी बेटी की शादी ऐसे रेक्ति से करना जो आजादी का सेनानी हूँ मतलब देश को आजाद कराने में जो कारे कर रहा हूँ अब ये काम ये इन्होंने अपने पती को इसलिए नहीं दिया क्यों क्योंकि वो तो अंग्रेजों के भक्ते थे अगर ये शादी का जम्मेधारी उन्होंने अपने पती को दे दी होती तो उन्होंने अपने बेटी की शादी जो नहीं किसी अंग्रेज से कर दी होती जो यह अंग्रेजी शाशन के अंदर कारे कर रहा होता उससे करदी होती यह ऐसा नहीं चाहती थी यह उनकी नानी ऐसा चाहती थी कि उनकी बेटी की शादी जिससे हो वो हमारे देश के प्रती देशभक्ती की भावना रखता हो इसलिए उन्होंने प्यारेलाल शर्मा को बुल वो प्रेगनिन थी, उस समय उनकी परदादी ने एक मननत मांगी, जिसको सुनकर सभी बहुत ही ज़ादा अवाक रहे गे. कारण क्या था? पांच कन्या रत्न प्राप्ती की मननत, चोर को अपना पुत्र बनाने की मननत, कपड़ा अपड़ी ग्रहन कने की मननत, पतोहु के लिए कन्या रत्न की मननत. तो उन्होंने क्या मननत मांगी? वो थी पतोहु के लिए कन्या रत्न की मननत. ऐसा नहीं था, उनक पहली कन्या होनी चाहिए और उसके बाद भगवान इतना प्रशन हो गए कि एक के बाद एक के बाद एक पांच कन्याएं उनके घर में दे दी थी शादी के बाद लेखिका बिहार के किस कस्बे में रहने लगी जब लेखिका के शादी हुई तो बिहार के किस कस्बे में रही वो डालमिया नगर गया मोतिहारी या सीता मड़ी तो वो बिहार के जिस एरिया में रही वो नता नाम डालमिया नगर पाट में लेखिका ने अपनी नानी के माध्यम से घरेलू इस्त्रियों के किस रूप को दर्शाया है नानी के रूप में किस रूप को दर्शाया त्याग मई, सहासी, स्वतंतरता प्रिये या नीरस तो घरेलू में उन्होंने बताया स्वतंतरा थी मतलब घरेलु रूप से वो औरत थी लेकिन तब भी स्वतंत्रता के लिए वो बहुत ही प्रिये थी मतलब वो चाहती थी कि हमारा देश स्वतंत्र हो दादी ने कैसे एक चोर का हिदय परिवर्तन करवाया था किस तरीके से उन्होंने क्या किया कि उन्हों चोर का हिदय परिवर्तन हो गया उपदेशक कथा सुना कर उसके हाथ का पानी पी कर तथा बचा कर एक ही लोटे में पानी पी कर तथा रिष्टा बना कर उसे बचा कर तथा स्रहदता दिखा कर तो सही क्या था उन्होंने एक ही लोटे में पानी पिया और रिष्टा बना लिया वहीं चोर लोटे से पानी लेकर आया उन्होंने पानी पिया दादी ने और फिर उसके बाद कहा कि यह बचा पानी तुम पी लो चोर से तो इस तरीके से एक ही लोटे से पानी पीने के बाद उन्होंने मा बेटे का रिष्टा बना लिया और कहा इस तरीके से चोर का हिदय परिवर्दथ हो गया था लेखिका के परिवार में सबको अपना क्या बनाए रखने की छूट थी क्या बनाए रखने की अहंकार, अलग कमरा, निजत्व या अभिवेक्ती तो क्या था सभी को निजट्व यानी कि अपना एक जो कैखते हैं हम प्राईवेट कॉर्णर जिसमें बोलते हैं सबको अपना लाइफ बना के रहे प्राईवेट मतलब है कि हम सबसे अपना हरसी शेर करें ऐसा कोई जुरूरी नहीं था प्राइवेस्वी बना कर रखने की सब ही गौवाजादी थी मेरे संकी औरते पाठ के अधार पर बताईए कि कैसे इंसानों को शद्धा भाव से देखा जाता है किस तरीके के इंसानों को शद्धा भाव से देखा जाता है धनी व्यक्तियों को बड़े विद्वानों को देश प्रेमियों को या साधू सन्यासियों को तो पाट के आधार पर जो है वे साधू सन्यासियों को बहुत ही शद्धा भाव से देखा जाता है ये पाट में जिगा mention है चीज़ को तो इस तरीके से इस part के सभी mcqs हमने आपको बता दिये किस किस तरीके से पूछ जाएंगे क्या क्या होगा यह सभी हमने आपके सामने रख दिया है तो आपको अभी तक इसमझ में आ गया होगा कि किस तरीके से प्रश्ण आपसे पूछे जा रहे हैं Magnet Brains आपको free education देता है लेकिन साथ ही साथ Magnet Brains अब आपको kindergarten से लेकर class 12 तक books और e-books प्रोवाइट करा रहा है इसमें content बहुत ही अच्छा रखा गया है जो आपकी पढ़ाई में आपको बहुत जादा help भी करेगा आपको और जादा आसानी से चीज़े समझ में आएं और उस content को और जादा efficient बनाने के लिए हमने इसे categorize किया है जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं आपको मिलेगा जैसे theory books हैं आपकी, mcqs books हैं, sample paper solution books हैं और बहुत तरीकी की booklets आपको यहाँ पर मिलेंगी categorize way से तो इन्हें प्राप्त करने के लिए नीचे description box में आपको एक form दिया गया है इस form को fill करके आप submit करिए हमारी team आप से जल्द ही content करेगी इसके लिए साथ में बने रहिएगा, आगे बहुत कुछ है आपके लिए thank you for watching, bye bye